है दोस्तों बच्चों में क्या है बख़ार के सिकायतु होती हैं और आपको इंफेक्शन और और आथों के अंदर घहा भी हो बाहर के खाने से दूसित खाने से पानी दूसित पानी से और दूस्तों जो दूसित पानी पीते हैं और बच्चे इंफेक्टेड हस से उस इस सिती में क्या बच्चे बहुत ही गंबी रूप से बीमार जाते हैं दोस्तों क्या है आपके बच्चों को इतना तीजी से बुखार रहता है और अन्कंट्रोल रहता है उस इस्थिति में क्या है हम कौन सी एटि एटिवेटिक देखी बच्चों का मियादी बुखार सही कर सकते हैं दोस्तों आज हम एजी त्रोमाइसिन एजी बेंट नाम से सीरप है इसके बारे मैं बताएंगे कि एजी बेंट शीरप जो है ब दूस्तों भाफ्चों को क्या है यह ओरल सस्पेशेंजन बहुत ही अच्छा उस्पेशन है और साती साथ में दोस्तों के जब भी जिसके परीशानी branc default is इससे संबंधित परिशानी बनती है तो आप बच्चों को एजिवेंट सीरफ देके उस परिशानी को सही कर सकते हैं और दोस्तों एजिवेंट सीरफ बहुत ही कम रेट में मिल जाती है तो मैं आज इस वीडियो में आपको एजिवेंट सीरफ के बारे मताऊँगा कि बच्चों को म्यादी बुखार में एजिवेंट शीरफ देने के बाद आप किस हिसाब से प्रोटेक्शन कर सकते हैं और किस हिसाब से बचाप कर सकते हैं नमस्कार दोस्तो मेरे नाम बिजयस और आप दिख रहे हैं ग्लांस इंडिया चैनल आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब किजिगा सेर किजिगा और लाइक जरू किजिगा सस्क्राइब करते समय दोस्तो बैड आकन को जोड़ दोबाएगा इस से संबंध दोस्तो आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा चलिए दोस्तो वीडियो देखते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं एज़िवेंट सीरफ के बारे में एज़िवेंट सीरफ के क्या-क्या लाव है चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं एजी बेंट 200 mg और 100 mg दोस्तों ये ओरल सस्पेंशन किस काम आते हैं कौन-कौन सी बीमारी इससे सही हो जाती है दोस्तों इसके साथ-साथ जो परिशानिया बनती हैं हमारी सर्ड के अंदर इंफेक्शन का हो जाना सर्दी जुखाम का हो जाना खांसी का बहुत हो जाना साथ-साथ में दोस्तों जिन बच्चों की मियादी बुखार की सिकायत हो जाती है हड्डीं बला बुखार बन जाता है या आपके कोई भी बुखार से समफ़्ेशानी हैं इंफेक्शन है तो आप दोस्तो एजी पेंट सीरप का इस्तिमाल करके बुखार का तोड़ने का सकते हैं एजी त्रोमाइसेन ओरल सस्पेंशन दोस्तो ये सीरप के अंदर मिलता है ये बहुत ही अच्छी कंपनी की और बहुत ही अच्छी सीरप है दोस्तो ये जो है सीरप अरिष्टो कमपनी की है दोस्तो हम इस कमपनी का प्रोमोशन नहीं कर रहा है दवाई का हम रिव्यू बता रहा है किस दवाई से आपको क्या तरलाब मिलेगा अब बात करतें दोस्तो एजीत्णोम आशिन के बारे में एजी त्रोमाइशन दोस्तों ये 100 mg सीरप है ये वाली इसे 5 ml में 100 mg दे सकते हैं दोस्तों ये सीरप जो है 15 ml की है एजी बेंट 100 mg रेडी यूज सीरप है दोस्तों ये 2-9-MG की सीरप है इसे आप बच्चों की बुखार में बच्चों की म्यादी बुखार में बच्चों का किसी भी तरह का बुखार है बच्चों के खासी है बच्चों के निमोनिया है बच्चों के इससे सम्मनित कोई भी परिशानी है प्रोंकाइटेस है या हलका-फुलका इंफेक्षन है तो आप इस एजीबैंट सीरप का इस्तिमाल करके हर तरह की infection को साती सात में दोस्तो म्यादी बुखार को म्यादी बुखार के लिए patent दवाई है Egythromation दोस्तो खास तोर से म्यादी बुखार के लिए Broad Spectant Antibiotic का काम करती है और दोस्तो साती सात में इसकी कीमत बहुत माकूल है और बहुत सस्ते दामों है कीवत की बात करते है 100 mg की सीरप की दोस्तो आपको 32 उर्पे में 15 ml ये सीरप मिल जाती है और ये वाली जो सीरप है 200 mg की ये 15 ml की सीरप 45 उर्पे में मिल जाती है दोस्तो ये सीरप खास तोर से म्यादी बुखार के लिए नहीं गई हैं और इनका इस्तिमाल करके आप मियारी उखार को जड़ से खतम कर सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों इसकी आपको 20 mg पर बर केजी के साथ से देनी है 20 mg per day per kg के साफसे देनी है दोस्तो जितने किलो का बच्चा है उसके किलो के साफसे 20 mg per day per kg के साफसे देना है दोस्तो इस सीरफ का इस्तिमाल करके आपके म्याज़िक उकार का संकट जो है बुक्कुल हर जाएगा इसे आप 7 से दस दिन तक के लगातार आप दे सकते हैं दोस्तों इस सीरप का इस्तिमाल करने से आपके म्यादी बुखार सरीर में इंफेक्शन या इससे सम्मंद कोई भी इंफेक्शन बनता है तो आप इस सीरप का इस्तिमाल करके म्यादी बुखार को सही कर सकते है अब बात करते दोस्तों इसके सीरप के अंदर की ब्यू की तो मैं अंदर का ब्यू दिखा देता हूँ किस तरह का सीरप है दोस्तों ये सीरप है एजी बेंट ये एजी बेंट सीरप है दो सम्जी का इसके अंदर ये ढकन है ये दोस्तों ये सिरप बहुत ही अच्छा अरिष्टो कंपनी का सिरप है 45 रुपे इसके अंदर की मडली हुई है दोस्तों ये लिक्विड फॉर्म में है ड्राई सिरप नहीं है एंटिबाटिक जात रहे दोस्तों लिक्विड फॉर्म में नहीं आते ड्राइ सीरप में आते हैं यह जो एजबेंट सीरप है दोस्तो लिक्विड फरम bunlar बनाया गया है बहुत ही अच्छा सीरप है और इसे आप रोज एक बार सीरप को दे सकते हैं दोस्तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होהगि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करो सेर करो सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते समये दोस्तों बेल आइकल को जो दवाई सब्सक्राइब करते समये दोस्तों बेल आइकल को जो दवाई झाल